السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ तारीक 3.2.2021 अर्वी में अर्वी की बूप में हमें पेज नंबर 17 पेज नंबर 17 के उपर हमने जो दर्स नंबर 6 दर्स नंबर 6 की मश्क के साथ हुरूफ है वो हमें आज क्या है पढ़ना है लिखना है और समझना है तो हमें हमारी अर्वी की बूप में पेज नंबर 17 के उपर सबसे पहला हुरूफ क्या है तो यहाँ पर सबसे पहला हुरूफ है यहाँ पर हम देख सकते हैं हमें हमारी अर्वी की बूप में हम अच्छी तरह देख सकते हैं यहां पर दर्स नंबर 6 की मश्क को, यहां पर सबसे पहला हुरूफ है अलिप, तो हमें अलिप के उपर जबर है, तो कैसे पढ़ना है, वो हमें आज सीखना है और लिखना है, तो प्यारे बच्चों, आज हम क्या करेंगे, आज हम मश्क को लिखेंगे, पढ़ेंगे और समझ तो हमें लिखना भी है अलीफ जबर नून के साथ नून-अलीफ जबर ना पहले हमने अलीफ वाले हुरुफ को पढ़ा इस तरीके से हमने हुरूफ को पढ़ा तो हमें आना चाहिए सम्मझ में के अलिब जबर और नून अलिब जबर ना तो कैसे पढ़ेंगे अना इसी तरह अलिब जबर लिखना भी है और नून अलिब जबर ना लिखना है और पढ़ना है अलिब जबर अन, अलिब जबर ना, अना इसी तरह आगे का हुरूफ क्या है? तो आगे का हुरूफ है यहाँ पर हमें लिखना है अलिब जेर ई, जाल अलिब जबर जा तो हमें इसी तरह लिखना होगा कि अलिब जेर ई, जाल अलिब जबर जा, ई, जा इसी तरह हमें हुरुफ को लिखना है इसी तरह यहां आगे का हुरुफ है खालीब जबर खा बा जबर बा खा ब हमें इसी तरह यहां पर लिखना है खालीब जबर खा बा के उपर जबर लगाना है बा जबर बा खा बा इसी तरह हमें हुरुफ को लिखना है इसी तरह आगे का हुरूफ क्या है मिम अलिब जबर मा तो हमें यहाँ पर लिखना है मिम अलिब जबर मा लाम जबर ला मा ला इसी तरह आगे का हुरूफ है नून अलिब जबर ना तो हमें यहाँ पर नून अलिब जबर ना कौफ जबर को ता जबर ता मिलाकर हुरूफ को ल कॉफ अलिब जबर ना, कॉफ जबर को, ता जबर त, ना कत. इसी तरह आगे का हुरुफ है, यहाँ पर वाव जबर का, लाम जबर ल, वका ल, तो हमें इसी तरह यहाँ पर लिखना है, वाव जबर व। हमें अच्छे राइटिंग से हुरुफ को लिखना होगा, तो हमें यहाँ पर इसी तरह वाव जबर लिखेंगे कौफ अलीब जबर कौफ इसी तरह लाम जबर लो वकालम इसी तरह हमें हुरुफ को लिखना है और पढ़ना है मिम अलीब जबर मा लाम जबर लो हा अलीब जबर हा मा लहा इसी तरह हमें हुरूफ को लिखना है पढ़ना है और समझना है इसी तरह आगे का हुरूफ क्या है तो यहाँ पर हमें मालहा तक ही हुरूफ को लिखना है वो साथ हुरूफ हो गए हमें कितने हुरूफ लिखना है साथ हुरूफ मस्क के 14 खुरूप में हम 6 खुरूप को सिखेंगे और इसके बाद वीडियो में हम आगे के 7 खुरूप को सिखेंगे तो आज हमें अना से लेकर मालहादव हमने खुरूप को लिखा यहाँ पर कुछ प्रॉबलम की वज़े से वीडियो में उपर के नुक्ते रफ हो गए यानि इरेज हो गए है तो हमें लगाना है सही तरीके से तो हमें लगा कर हुरूफ को लिखना है तो यहां हमारा होमबक क्या होगा हमारा होमबक अर्भी में पेज नंबर 17 के उपर दर्स यानि सबक नंबर 6 की मश्क के 7 हुरूफ को हमारी करना है और समझना है प्यारे बच्चों यहां पर गल्ती इसी वीडियो में कुछ प्रोब्लम की वाज़ा से उटर के नुकते रफ हो गए हैं हमने लिखने के टाइम पे लिखा हैं तो कोई बच्चा ऐसा ना करें के नुकता रफ कर दे हमें नुकता लगा कर लिखना है यहां पर कुछ मोबाइल में प्रोब्लम की वाज़ा से रफ हो गए हैं नुकता तो हमें लगाना है तो प्यारे बच्चों यह हमारा हूंवख है और हमारा हूंवख हमें अच्छे से करना है अल्लावीज असलामु अलाईकूं वर रहमतुलाही वबरकात।